हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आज मैं फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल नथिंग Impossible में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जिस टॉपिक पे, वो है पृथ्वी और सौर परिवार से जुड़ी जो संकल्पनाएं हैं उनके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। ये जो सीरीज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ये विश्व भूगोल के अंतर्गत होंगे और इसके अंतर्गत हम लोग जितने भी टॉपिक हैं विश्व भूगोल के उसको वन लाइनर के रूप में पूरी तरह से देखने वाले हैं, जो कि आपके कॉम्पिटेटिव Exam के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। चाहे आप SSC की तैयारी कर रहे हो, RRB की तैयारी कर रहे हो, यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हो और भी जितने भी etc Exam आपके होते हैं जिनमें जियोग्राफी से जुड़े जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आ, वो सभी हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे विश्व भूगोल के अंतर्गत। फिर उसके बाद हम लोग भारत के भूगोल की भी सीरीज स्टार्ट कर दिए हैं, उसके अंतर्गत हम लोग पूरा डिटेल में उसको भी वन लाइनर के रूप में ही कंप्लीट करेंगे, जो कि आपके Exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, क्योंकि आप कम समय में जो है मैक्सिमम जो है टॉपिक को कवर कर सकते हैं वन लाइनर के रूप में। तो ये सीरीज जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए। एक बात और, अगर आप नए व्यूवर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको प्रेस करना ना भूलें, ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो डेली पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, एक बात और मैं बता दूं कि ये सब वीडियो मुझे बनाने में बहुत सारा टाइम लगता है। एक तो कंटेंट को सेलेक्ट करना, ऊपर फिर इन कंटेंट को जो है टाइप करना, आप देख सकते हो कलरफुल कंटेंट है, इसको टाइप करने में कितना सारा टाइम लगता है। अब ये ऐसा तो है नहीं कि मैंने कहीं से उसका पिक ले लिया बहुत आसानी के साथ, तो ऐसे तैयार करने में जो क्वेश्चन है बहुत सारा टाइम लगता है। तो आप इतना थोड़ा सा अप्रिसिएशन करें या थोड़ा सा मोटिवेशन मुझे दे सकते हैं लाइक करके, जिससे मैं इसी प्रकार के वीडियो आपको हमेशा प्रोवाइड कर सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, टाइम को थोड़ा सा भी ज़ाया नहीं करते हैं और सीधे क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा जो पहला इसमें क्वेश्चन है, आप देख सकते हो, जैसे टॉपिक मैंने आपको बता ही दिया, कलर थोड़ा सा इसको चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो आपने टॉपिक देख लिया, पृथ्वी और सौर परिवार से जुड़ी संकल्पनाएं। तो इसमें जो हमारा पहला क्वेश्चन होगा, पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में सर्वप्रथम तर्कपूर्ण परिकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कॉस्ते द बफन के द्वारा ये किया गया था। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। बहुत ही इजी लैंग्वेज में मैंने लिखा है और कोई भी अगर क्वेरी या कोई भी क्वेश्चन आपका होगा या कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में जाके मुझसे आप पूछ सकते हो। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि फ्रांसीसी वैज्ञानिक कास्ते द वफन ने यह परिकल्पना किस वर्ष दी थी? तो ये जो आपके कास्ते द वफन थे ये फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे और ये जो है आपका पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में इन्होंने जो अपनी परिकल्पना प्रतिपादित की थी वो किस वर्ष प्रतिपादित की थी? तो ये जो है आपका सत्रह सौ उनचास में इन्होंने ये संकल्पना जो है प्रति सॉरी परिकल्पना जो है प्रतिपादित किया था इन्होंने। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें।
अगला जो इसमें हमारा प्रश्न है उसको भी देखते हैं। अद्वैतवादी संकल्पना के अनुसार ग्रहों तथा पृथ्वी की उत्पत्ति किसके द्वारा हुई है? तो ये जो है आपका केवल एक तारे के द्वारा हुई है। अद्वैतवादी संकल्पना के अनुसार जो है ग्रहों तथा पृथ्वी की उत्पत्ति किसके द्वारा हुई है? केवल एक तारे के द्वारा हुई है। वो तारा कौन सा है आपका? सूर्य है। ठीक है, इसके द्वारा ही जो भी पृथ्वी है और भी जो प्लैनेट्स हैं हमारे, इनके द्वारा उनका निर्माण हुआ है। इस टॉपिक्स को जो है हम लोग थ्योरेटिकल जो है डीपली एकदम कॉन्सेप्ट वाइज डिटेल में अलग से जो है पूरा कराएंगे आपको, जिससे कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर होता रहे, तो उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका, अद्वैतवादी संकल्पना को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जो है पैतृक संकल्पना के नाम से जाना जाता है आपके अद्वैतवादी संकल्पना को। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है इसमें कि वायव राशि की पलक, सॉरी, वायव राशि की परिकल्पना वर्ष 1755 में किसने दी थी? टाइप में थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे, की नहीं दी होगा, ठीक है, आप इसको समझना, ठीक है, किसने दी थी, ठीक है। तो ये जो परिकल्पना जो है आपका इमैनुअल कांट के द्वारा दिया गया था। यह एक जर्मन जियोग्राफर हैं आपके। तो वायव राशि परिकल्पना वर्ष 1755 में किसके द्वारा दी गई थी? तो इमैनुअल कांट के द्वारा दी गई थी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निहारिका परिकल्पना वर्ष 1976 में किसने दी थी? निहारिका परिकल्पना जो है आपका 1976 में किसने दी थी? तो ये है आपका लाप्लास के द्वारा दिया गया था। निहारिका परिकल्पना 1976 में लाप्लास के द्वारा दिया गया था। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो इसमें हमारा प्रश्न है कि उल्का पिंड परिकल्पना वर्ष 1919 में किसने दी थी? ठीक है, उल्का पिंड परिकल्पना के बारे में बात हो रहा है कि 1919 में ये जो परिकल्पना दी गई थी किसके द्वारा दी गई थी? तो ये परिकल्पना जो है लॉकियर के द्वारा दी गई थी। अगला जो क्वेश्चन है इसमें, द्वैतवादी परिकल्पना के अनुसार ग्रहों तथा पृथ्वी की उत्पत्ति किसके द्वारा हुई है? तो ये जो है कम से कम दो तारों के द्वारा हुई है। द्वैतवादी परिकल्पना के अनुसार जो है ग्रहों तथा पृथ्वी की उत्पत्ति कम से कम दो तारों के द्वारा हुई है। अगला जो प्रश्न है हमारा इसमें कि ग्रहाणु परिकल्पना वर्ष 1905 में किसने दी थी? ग्रहाणु परिकल्पना जो है 1905 में किसके द्वारा दी गई थी? तो ये जो है आपका टीसी चैम्बरलिन के द्वारा दिया गया था ग्रहाणु परिकल्पना 1905 में। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो हमारा इसमें प्रश्न है कि ज्वारीय परिकल्पना वर्ष 1919 में किसने दी? तो ये जो है आपका जेम्स जीन्स के द्वारा दिया गया था। ज्वारीय परिकल्पना 1919 में दिया गया था जेम्स जीन्स के द्वारा। अगला जो प्रश्न है हमारा, दैतारक परिकल्पना किसने दी थी? तो ये परिकल्पना जो है एच एन रसेल के द्वारा दी गई थी, दैतारक परिकल्पना। अगला जो हमारा प्रश्न है इसमें, विखंडन का सिद्धांत किसने दिया था? तो विखंडन का जो सिद्धांत है रॉसजन के द्वारा दिया गया था। आइए अगला प्रश्न देखते हैं इसमें।
अगला जो प्रश्न है हमारा इसमें कि नव तारा परिकल्पना किसने दी थी? तो नौ तारा जो परिकल्पना है उसको प्रोफेसर फ्रेड होयल लिटिलटन के द्वारा दिया गया था, नौ तारा परिकल्पना। अगला जो प्रश्न है इसमें हमारा सिफिड सिद्धांत किसने दिया था? तो ये जो सिफिड सिद्धांत है वो एस बनर्जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था या दिया गया था, ठीक है, दिया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं इसमें हम लोग। अगला जो हमारा प्रश्न है इसमें कि अंतर तारक धूल परिकल्पना किसने दी थी? तो अंतर तारक धूल परिकल्पना जो है ऑटो स्मिथ के द्वारा दी गई थी। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस किया। इसमें जो 14 से 15 ऐसे क्वेश्चन थे जो आपके पृथ्वी और ग्रहों से जुड़ी परिकल्पनाओं पे आधारित हैं, ठीक है। तो इसमें जो है अलग अलग विद्वानों ने जो है सोलर सिस्टम के संबंधित और जो ग्रहों के संबंध में जो है अपनी परिकल्पनाओं को प्रस्तुत किया था, उसको हम लोगों ने देखा। 14 से 15 थी और विश्व भूगोल के अंतर्गत हम इसको देख रहे हैं वन लाइनर के रूप में। और अगला जो भी हमारा टॉपिक होगा सब वन लाइनर के ऊपर ही होगा आपका विश्व भूगोल के अंतर्गत। तो ये सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए होने वाली है। जो भी विद्यार्थी हैं, जो भी one day exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो SSC की कर रहे हों, RRB की कर रहे हों, बैंक की कर रहे हों, UPSC की कर रहे हों, आईएएस पीसीएस की कर रहे हों, उनके लिए ये जो ऑप्शनल सब्जेक्ट डालते हैं आईएएस पीसीएस में, उनमें जो ज्योग्राफी वाले पेपर्स के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ज्योग्राफी का ऐसा सेक्शन होता है जो सभी एग्जामों में इनसे जुड़े क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अगर वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो आप लाइक करना, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो को बनाने में बहुत सारा टाइम लगता है, टेक्स्ट को टाइप करना पड़ता है और बहुत ही क्लीन और अच्छे तरीके से टाइप करना पड़ता है, जिससे आप इसको क्लीन तरीके से अगर आप देखते हो तो माइंड में भी बहुत ही अच्छे से ये याद होता है। अगर टेक्स्ट थोड़े से भी इधर उधर गलत रहेंगे या क्लीन नहीं रहेंगे तो आपके माइंड में इसकी इमेज अच्छी नहीं बनेगी। तो मैं कोशिश करता हूँ कि टेक्स्ट जो है एकदम स्मूथ हो, अच्छे तरह से हो, ताकि आपको अच्छे से ये समझ में आए और देखने के पढ़ने के बाद भी जो है आप इसको याद कर सकते हैं। तो एक से दो बार अगर आप इसको अगर कंप्लीटली देखते हो ना तो ये क्वेश्चन अपने आप दिमाग में सेट हो जाएंगे, ठीक है। तो इसको आप अगर कहीं से भी अच्छा लगा तो लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स करके ज़रूर बताना आपको कि वीडियो कैसा लगा, और जिस टॉपिक्स पे भी आपको वीडियो चाहिए कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो है हम लोग इस चैनल पे जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको क्वालिटी कंटेंट मिलेगा इस चैनल पे, तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। अगर आप नए व्यूअर हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से होता है वो बेल आइकन का बटन, आप उसको प्रेस करना ना भूलें, ठीक है। अगर आप प्रेस कर लेते हो तो क्या होगा, जब कभी भी इस चैनल पे कोई इंपॉर्टेंट वीडियो अगर अपलोड किया जाएगा तो उसका नोटिफिकेशन आप सीधा ही प्राप्त कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आपके लिए बहुत सारा हम लोग मेहनत करते हैं, चार से पाँच घंटे कम से कम लगते हैं एक या दो वीडियो को कंप्लीट करने में, क्योंकि वीडियो किस टॉपिक्स पे होगा, फिर उन क्वेश्चन को टाइप करना, फिर उस क्वेश्चन को फिर वीडियो बनाना, फिर वीडियो को एडिट करना, फिर अपलोड करना, उसमें भी इंटरनेट सही से काम न करे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। इन प्रॉब्लम्स को फेस करते हुए हम आप लोगों को ये वीडियो प्रोवाइड करते हैं। तो थोड़ा सा आप एप्रिसिएशन दे सकते हैं। और ये चैनल पूरी तरह से डेडिकेटेड है उन विद्यार्थियों के लिए जो एफर्ड नहीं कर सकते हैं बहुत सारे पैसे कोचिंग्स में जाना, और तो उनके लिए पूरी तरह से ये चैनल डेडिकेटेड है और उन्हीं के लिए हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इस चैनल को एक बड़ा प्लेटफॉर्म बनाने के लिए आप सभी इस परिवार के सदस्य हैं जो अभी इस समय जुड़े हुए हैं इस चैनल से, वो सभी परिवार के सदस्य हैं, ठीक है। तो आप इस प्लेटफॉर्म को बड़ा करें ताकि इससे मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा जा सके, ताकि उनकी भी हेल्प हम लोग सब कर सकें, ठीक है। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप एक दूसरे की हेल्प करने की भावना रखें। इस चैनल में जितने भी मेंबर हैं सभी एक परिवार के सदस्य की तरह हैं। किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो तो सब मिलकर उनका सहयोग करें और उनकी मदद करने का प्रयास करें। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करना इसको और दूसरे मित्रों तक भी शेयर करना ताकि इसका लाभ वो भी ले सकें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।